Hello DOSTO, इस वीडियो में हम पढ़ेंगे Josephson Effect और उसके टाइप्स के बारे में कि Josephson Effect क्या होता है और उसके कितने टाइप्स होते हैं, बिल्कुल डिटेल में पढ़ेंगे। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। तो वीडियो को शुरुआत करते हैं, Josephson Effect क्या है, क्या इसके पीछे कॉन्सेप्ट और ये इफेक्ट बताता क्या है। ठीक है, तो अगर हम बात करें इसका एक छोटे से इंट्रोडक्शन की, 1962 में जोसेफसन एक साइंटिस्ट थे जिन्होंने इस इफेक्ट को दिया था, ठीक है, जिन्होंने इस इफेक्ट को दिया था। अब यहाँ पर एक चीज याद रखिएगा कि ये कोई इमेजिनरी कोई कॉन्सेप्ट नहीं है, ये एक रियल कॉन्सेप्ट है और इससे बहुत सारे डिवाइसेस बनाए गए हैं इलेक्ट्रॉनिक्स में, क्लियर, जैसे कि S Q I D SQUID devices जो बनाए गए हैं, डिटेक्टर्स बनाए गए हैं, तो वो धीरे धीरे आपको आगे पता चलेगा। तो सबसे पहले बात करते हैं कि भाई जोसेफसन ने ऐसा कौन सा फिनोमेना देख लिया, ऐसा कौन सा इफेक्ट दिया जिससे ये टॉपिक बहुत फेमस हुआ Superconductivity में। तो जरा देखें ध्यान से, यहाँ पर क्या काम करा गया उन्होंने, जोसेफसन ने क्या काम करा, यहाँ पर उनके पास एक सेमीकंडक्टर, सॉरी superconductor था। क्या था भाई मेरे, एक superconductor था ये एस। ये हमने क्या है, एक बार है superconductor की, है ना, एक हमारे पास क्या हो गई, एक बार हो गई या फिर एक प्लेन शीट हो गई superconductor की, ये हो गया हमारा एस। और हमने क्या काम करा, इसके ठीक पैरेलल में हमने एक इलेक्ट्रिक बल्ब अटैच कर दिया कुछ इस तरीके से, है ना, इलेक्ट्रिक बल्ब को कुछ इस तरीके से क्या कर दिया भाई मेरे, कनेक्ट कर दिया। और यहाँ पर हमने लगा दी बैटरी, यहाँ पर हमने क्या लगा दी, बैटरी। ये हो गई हमारी बैटरी और ये हो गया हमारा एमीटर, है ना, और ये हो गया हमारा स्विच। क्या सिंपल सा कनेक्शन समझ में आता है? सिंपल सा कनेक्शन है, कोई बड़ी बात नहीं है। हमने क्या काम करा भैया, हमने कुछ नहीं करा, हमारे पास एक क्या था, superconductor का बार था, उसके ऊपर हमने इलेक्ट्रिक बल्ब अप्लाई कर दिया, नीचे हमने बैटरी अप्लाई कर दी, यहाँ पर एमीटर, यहाँ पर स्विच। ठीक, अब होगा क्या, सिंपल सी बात यह है कि अगर मैं आपसे पूछूं कि जैसे ही मैं स्विच को क्लोज करूंगा, जैसे मैं स्विच को क्या करूंगा, क्लोज करूंगा, तो यहाँ पर भाई बैटरी तो है ही है, तो यहाँ पर क्या होगा, करंट पास होगी आई, यहाँ पर करंट क्या होगी, पास आई। तो मेरा सिंपल सा सवाल आपसे ये है कि क्या ये इलेक्ट्रिक बल्ब ग्लो करेगा, क्या ये इलेक्ट्रिक बल्ब ग्लो करेगा? ये superconductor लगा हुआ है, याद रखना, ये S for superconductor, S for superconductor. तो क्या ये इलेक्ट्रिक बल्ब ग्लो करेगा? तो इसका आंसर है नहीं, इलेक्ट्रिक बल्ब ग्लो नहीं करेगा, मतलब कि बल्ब इज नॉट ग्लोइंग. जो हमारा इलेक्ट्रिक बल्ब होगा वो ग्लो नहीं करेगा। हमारा जो superconductor है, सारी के सारी करंट जो होगी, मतलब ये जो टोटल करंट होगी आई, वो सारी की सारी superconductor से पास होगी, superconductor से पास होगी। ये एक सिंपल सी ऑब्जर्वेशन है। और यहाँ पर ये Josephson Effect नहीं है, इसमें कोई बड़ा लॉजिक नहीं है, इसका सिंपल सा रीजन मैं अभी आपको बताता हूँ। सिंपल सी रीजन ये है कि superconductor क्या है, जिनका रेजिस्टेंस नियरली जीरो हो। superconductor उन्हें तो कहते हैं भैया मेरे, जिनका रेजिस्टेंस क्या हो, नियरली जीरो हो। तो मुझे एक बात बताओ, जो करंट होती है, हमने ट्वेल्थ क्लास में पढ़ा होगा कि जो करंट होती है वो कौन सा पाथ लेती है, जहां पर रेजिस्टेंस बहुत कम हो। तो करंट कौन से पाथ में जाएगी, इस वाले में जाएगी जिसके पास कुछ रेजिस्टेंस है, या इस वाले पाथ में जाएगी जहां पर resistance nearly equal to zero है? खुद दिमाग लगा के बताओ किस वाले पाथ में करंट जाएगी। ऑब्वियसली बात है करंट इस वाले पाथ से जाएगी।
तो जोसेफसन ने क्या काम करा, जोसेफसन ने कुछ नहीं करा, उन्होंने क्या काम करा था, उन्होंने ये वाली ऑब्जर्वेशन देखी, उन्होंने ये देखा कि भाई जो करंट है वो सारी की सारी हंड्रेड परसेंट जो करंट है वो सारी सुपर कंडक्टर से पास हो रही है, और जिसकी वजह से जो हमारा इलेक्ट्रिक बल्ब है वो ग्लो नहीं कर पा रहा, उसके ऊपर पोटेंशियल तो आ रहा है लेकिन उसमें से करंट पास नहीं हो रही। सिंपल सी ऑब्जर्वेशन, कोई बड़ी बात नहीं थी, कोई भैया हवा नहीं था, ठीक। अब उन्होंने क्या काम करा, उन्होंने एक और चीज करी, यहां पर उन्होंने क्या क्या काम करा, उन्होंने इस जो सुपर कंडक्टर की जो बार थी हमारे पास उसको ऐसे करके बीच में से कट कर दिया। क्या कर दिया भाई मेरे, कट कर दिया, ठीक। अब जैसे ही कट करेंगे, कट करने के बाद उन दो दो पीस मिलेंगे हमें सुपर कंडक्टर के, हमें क्या मिलेंगे, दो पीस। उन दो पीस को हमने एक सेंटीमीटर दूर कर दिया, एक सेंटीमीटर कर दिया, दो एम एम, एक मीटर, कुछ भी कर दिया, मतलब एक सेंटीमीटर हमने दूर कर दिया। हमने नहीं करा भैया, जोसेफसन ने करा। देखे जरा क्या करा, सर्किट डायग्राम बना कुछ ही, ये हो गया हमारा इलेक्ट्रिक बल्ब, उसके बाद यहां पर ये हो गया हमारा एक सेमीकंडक्टर S1, ये हो गया हमारा S1 और ये हो गया हमारा S2। अगेन ये हो गई हमारी बैटरी, एमीटर हो गया और ये हो गया हमारा स्विच, ये क्या हो गया हमारा स्विच, ये हो गया प्लस और माइनस। तो सिंपल सी बात उन्होंने क्या काम करी, सिंपल सी बात उन्होंने ये करी कि यहाँ पर दो सुपर कंडक्टर्स थे, दो मतलब कि जैसे उसको कट करेंगे तो दो सुपर कंडक्टर बनेंगे, एक को नाम दे दिया S1, एक को नाम दे दिया S2, और दोनों को एक सेंटीमीटर दूर कर दिया। कितना दूर कर दिया भाई मेरे, एक सेंटीमीटर दूर। बहुत बढ़िया, सिंपल सी बात है भाई साहब। अब यहाँ पर उन्होंने ऑब्जर्व करा, जैसे ही स्विच को क्लोज करा तो क्लोज करने के बाद उनको बड़ी मजेदार सी बात निकल कर आई। अब मजेदार सी बात आप, आप भी सोचोगे कि क्या मजेदार बात निकल कर आ गई। मजेदार बात ये निकल कर आई कि यहाँ पर जो ये जो हमारा इलेक्ट्रिक बल्ब था ये ग्लो करने लग गया। जो हमारा बल्ब था वो क्या करने लग गया भाई मेरा, इज ग्लोइंग, इज ग्लोइंग, है ना, जो बल्ब था हमारा वो ग्लो करने लग गया। अब इसका भी सिंपल सा रीजन है, सिंपल सा रीजन क्या होगा, यहाँ पर हुआ ये कि जो सुपर कंडक्टर था उसका रेजिस्टेंस जीरो था, जब हमने उनके बीच में दो सुपर कंडक्टर के बीच में गैप कर दिया तो मुझे एक बात बताओ, यहाँ पर क्या एयर आ गई होगी कि नहीं आ गई होगी? भाई इस वाली जगह पर एयर आई होगी, और एयर जो है वो एक इंसुलेटिंग बिहेवियर है, वो इंसुलेटर का काम करता है, मतलब यहाँ पर रेजिस्टेंस क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा। अरे कनेक्शन ही पूरा नहीं है ना, तो होगा क्या कि जो करंट होगी वो किससे पास हो रही होगी, इस इलेक्ट्रिक बल्ब से पास हो रही होगी। सिंपल सी बात है, जो करंट होगी वो किससे पास करेगी, इस इलेक्ट्रिक बल्ब से पास करेगी, करंट यहाँ पर जाएगी नहीं, क्योंकि यहाँ पर रेजिस्टेंस आपने बढ़ा दिया। दो सुपर कंडक्टर्स के बीच में आपने एक इंसुलेटिंग मटेरियल लिया है, एक इंसुलेटिंग का जगह लिया है। अब वो इंसुलेटिंग ऑब्वियसली बात है उसका रेजिस्टेंस क्या होगा, हाई। सारी की सारी जब करंट पास जाएगी वो तो सुपर कंडक्टर से पास ना होकर किससे पास हो जाएगी, इलेक्ट्रिक बल्ब से। क्या यहाँ तक समझ में आया? सिंपल से ऑब्जर्वेशन है, ठीक। अब उन्होंने बहुत मजेदार बात देखी, बहुत मजेदार बात थी, ध्यान से सुनना।
यहां पर कोई इनमें कोई दिक्कत मेरे हिसाब से नहीं लगनी चाहिए, क्योंकि बहुत कॉमन सी बातें हैं। अरे भाई यहाँ पर रेजिस्टेंस जीरो था तो करंट इधर चली गई, यहाँ पर रेजिस्टेंस मैक्सिमम मतलब बहुत हाई था तो करंट उधर चली गई, यहाँ पर बल्ब ग्लो हुआ, यहाँ पर बल्ब ग्लो नहीं हुआ। ये सारी बातें पता है, कोई बड़ी बात नहीं है। अब उन्होंने बहुत भयंकर सी बात ऑब्जर्व करी, उन्होंने ये देखा कि जब मैं इन दो सुपर कंडक्टर्स को, ये जो दो सुपर कंडक्टर के पीस है, अगर मैं इन दो सुपर कंडक्टर्स को करीब लेकर आता हूं, यहाँ समझना, ये ऐसे सुपर कंडक्टर्स थे, एक सेंटीमीटर दूर थे, तो इलेक्ट्रिक बल्ब हमारा ग्लो कर रहा था मस्त बिल्कुल भाई साहब बढ़िया बिल्कुल, इसका मतलब यहाँ पर करंट पास नहीं हो रही। अब उन्होंने क्या काम करा, जोसेफसन भाई साहब ने क्या काम करा, उन्होंने इन दो सुपर कंडक्टर्स को करीब लाते गए, धीरे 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 करीब लाते गए, पास लाते गए, पास लाते गए, पास लाते गए, पास लाते गए। जैसे जैसे ये पास आ रहे थे उनको एक चीज ऑब्जर्व हो रही थी, वैसे वैसे इसकी जो ब्राइटनेस थी, इसके जो ग्लोन की जो शक्ति थी, वो ब्राइटनेस क्या हो रही थी, कम हो रही थी। भाई साहब दिमाग घूम गया उनका कि अब यार ये क्या हो रहा है यार, दो सुपर कंडक्टर्स को जब मैं टच नहीं कर रहा, टच कर दूंगा तो ये वाली कहानी हो ही जाएगी, वो तो अपने को पता ही है, हम टच नहीं कर रहे, हम दूर मतलब थोड़ा सा पास आ रहे हैं, हम पास लाते गए लाते गए लाते गए। तो जब दो सुपर कंडक्टर्स को, ये जो दो पीस थे सुपर कंडक्टर, जब इनको करीब लाते गए तो उसकी ब्राइटनेस कम होती गई। सोचो ये पास आ रहा है, वो कम होता जा रहा है। और एक वक्त ऐसा आया, ध्यान से समझना इस चीज को, बहुत खतरनाक बात बताऊंगा, एक वक्त ऐसा आया, मतलब एक रेंज ऐसी आई कि वो दोनों टच नहीं थे, वो दोनों मतलब एस वन और एस टू टच नहीं थे, गैप था उनके बीच में, चाहे वो बहुत छोटा सा हो लेकिन गैप था, गैप था मतलब बीच में इंसुलेटर था, इंसुलेटर मतलब एयर थी, और वो हमारा बल्ब ग्लो नहीं कर रहा। सोचो मतलब सारी करंट यहां से पास हुई, ठीक है, यहां सारी करंट किससे पास हुई, यहां से पास हुई। इसी इफेक्ट को उन्होंने अपने नाम से नाम दिया गया था josephson effect. क्या है josephson effect? सिंपल सी बात है भाई साहब, अगर दो सुपर कंडक्टर, ध्यान से समझना, इसका डेफिनेशन आएगा, फील लेके पढ़ना भाई साहब, अगर दो सुपर कंडक्टर्स के बीच में एक अगर इंसुलेटिंग मटेरियल आ जाए, अगर दो सुपर कंडक्टर्स के बीच में अगर कोई इंसुलेटिंग मटेरियल आ जाए, तब उस अरेंजमेंट में से करंट पास होती है खुद ब खुद, उसमें से क्या होती है भाई मेरे, करंट पास होती है, और इसी इफेक्ट को हम josephson effect कहते हैं। अब यहाँ पर एक चीज याद रखना कि बीच में इंसुलेटिंग मटेरियल होना चाहिए, लेकिन उसकी एक रेंज होती है, ये नहीं कि एस वन यहाँ पर है, एस टू यहाँ पर है, बीच में भर दो इंसुलेटर और करंट पास होगी। याद करो एस वन एस टू जब एक सेंटीमीटर दूर करा था तब करंट पास नहीं हो रही थी, लेकिन जैसे जैसे उसको करीब जाते गए, यहाँ पर करंट कम होती गई, यहाँ से करंट ज्यादा जाती गई। खुद सोचो ना, यहाँ से करंट कम होगी, इसका मतलब करंट यहाँ पर जा रही है, करंट डिवाइड होती है ना पैरेलल में। तो यहाँ पर रेंज कितनी बताई गई, रेंज बताई गई ये कि अगर 10 नैनोमीटर से लेके 1000 नैनोमीटर तक का गैप अगर है, अगर S1 और S2 में, बहुत ध्यान से समझेंगे, अगर S1 और S2 में 10 नैनोमीटर से लेके 1000 नैनोमीटर तक का गैप है, तब यहां पर करंट पास होगी। मतलब कि अगर मान लीजिए एक superconductor हो गया हमारा ये, ठीक है, S1, उसके बीच में यहां पर हमने इंसुलेटिंग मटेरियल भर दिया, कोई भी इंसुलेटिंग मटेरियल हो सकता है, यहां पर मैंने हवा का यूज करा है प्रैक्टिकल को समझाने के लिए, आप कुछ और भर सकते हो, आप कोई भी डायइलेक्ट्रिक, कोई भी इंसुलेटिंग मटेरियल भर सकते हो। तो ये हो गया हमारा इंसुलेटिंग मटेरियल, क्लियर, जिसकी जो रेंज होगी, मतलब जो एक्स होगा वो किस पे बिलोंग करेगा, इसको 10 नैनोमीटर से 1000 नैनोमीटर, याद करेंगे इसको, 10 नैनोमीटर से 1000 नैनोमीटर। और उसके बाद ये हो गया हमारा दूसरा semiconductor, sorry superconductor S2, ये हो गया हमारा S2, ये हो गया हमारा S1 और ये हो गया हमारा I। I बोले तो आई बोले तो इंसुलेटर, क्लियर। तो सिंपल सी बात यहाँ पर जोसेफ josephson effect की ये थी कि अगर दो superconductors, अगर दो superconductors अरेंज होते हैं, बीच में उनके क्या होता है, एक इंसुलेटर होता है जिसकी रेंज 10 नैनोमीटर से 1000 नैनोमीटर होती है, तब भाई उस ऐसे अरेंजमेंट से भी करंट पास होती है। ऐसे अरेंजमेंट से भी भाई मेरे क्या होगी, करंट पास होगी। मतलब बड़े अजूबा चीज नहीं हो दिख रही है आपको, ये एक superconductor की बार, ये एक superconductor की बार, बीच में भैया हवा है फिर भी करंट पास हो रही है। अरे टेंथ क्लास से बचपन से ये पढ़ते आ रहे हैं कि current always flow in a close path, current always flow in a close path. यहाँ पर तो क्लोज पाथ ही नहीं है भैया, बीच में हवा है फिर भी करंट पास हो रही है। भाई साहब मजेदार चीज है यार, ये तो फील वाला टॉपिक है। क्या बात समझ में आई? इसको josephson effect कहा गया। इसको क्या कहा गया, josephson effect. और यहाँ पर अगर हम बात करें, इसको कहा गया SIS junction. क्या नाम दिया गया है मैंने, SIS junction, junction कहा गया। जैसे पीएन जंक्शन डायोड नहीं होता, पी और एन, उसके बीच में डिप्लीशन रीजन आ जाती है, ऐसे इसको नाम दिया गया SIS junction, semi superconductor insulator superconductor junction. इसको सिंपली हम josephson junction भी कहते हैं। क्या बात समझ में आई, क्लियर है? तो अभी तक अपने ने क्या समझा, अभी तक अपने को ये समझ में आया कि अगर मैं दो superconductors को, अगर मैं दो superconductors को एक इंसुलेटिंग मटेरियल से सेपरेट करता हूं, तब उसमें करंट पास होती है। उसमें क्या होती है भाई मेरे, करंट पास होती है, और इसी इफेक्ट को हम josephson effect कहते हैं। इंसुलेटर की जो रेंज होनी चाहिए, जो विड्थ होनी चाहिए, वो कितनी होनी चाहिए, 10 नैनोमीटर से 1000 नैनोमीटर। क्या बात समझ में आई? तो इसकी एक बार डेफिनेशन आपके लिए लिख देते हैं कि when two superconductors are separated by any insulating material, then current passes through this type of junction. This effect is called Josephson effect. Clear? Josephson effect. Clear? Simple C definition ध्यान से देखें कि when the two superconductors are separated by any insulating material, then current passes through this type of junction. मतलब ये जो जंक्शन होगा इससे करंट पास हो जाएगी और इसी इफेक्ट को हम josephson effect कहते हैं। क्लियर है? अब कहानी यहाँ पर खत्म नहीं होती है। आप ये मत सोचिएगा कि अच्छा बस यही था जोसेफसन है भैया मल्ले बल्ले हो गए, नहीं, कहानी यहाँ पर खत्म नहीं होती है। जो जोसेफसन थे उन्होंने जब इस चीज को ऑब्जर्व करा तो कहते हैं ना कि मतलब कोई नई चीज जब हम ऑब्जर्व करते हैं तो थोड़ा सा मतलब एक कीड़ा तो उठता ही है ना कि यार अच्छा ऐसा क्यों हो रहा है, इसको ऐसे कर दूंगा तो क्या होगा, और उन्होंने स्टडी करते गए, है ना, उन्होंने और स्टडी करी। तो उन्होंने जब ये स्टडी करी तो उन्होंने क्या काम करा, एक ग्राफ प्लॉट करा। और ग्राफ किसका प्लॉट करा था, वी और आई का। किसका भाई मेरे, वी और आई का, मतलब कि वी आई कैरेक्टरिस्टिक्स उन्होंने प्लॉट करी। और जब उन्होंने वी आई कैरेक्टरिस्टिक प्लॉट करी तो बड़ी भयंकर सी बात निकल कर आई, और इतनी भयंकर कि आप भी डर जाओगे। पहले इतना नोट करना चाहे तो नोट कर लीजिए, मैं वीडियो से हट जाता हूँ क्योंकि कमेंट आई थी भैया कि वीडियो से सर हट जाया करो स्क्रीनशॉट के लिए, तो मैं हट गया हूँ, आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए। एक दो तीन, चलिए भाई हटा दें इसको, हटा दें, स्क्रीनशॉट हो गया आप सभी का, हटा दें इसको, बहुत बढ़िया। तो यहाँ तक किसी को कोई डाउट तो नहीं है? किसी को कोई भी डाउट हो तो प्लीज कमेंट करिएगा। किसी को कोई डाउट, सिंपल सी बात बताइए, मैंने कोई बड़ी बात नहीं बताई। अब आगे चलो, अब आगे चलना है भैया, ध्यान देना। तो उन्होंने क्या काम करा, यहाँ तक तो सबको समझ, उनको समझ में आ गया, यहाँ तक तो उनको समझ में आ गया कि यार सुपर कंडक्टर्स के बीच में अगर गैप इतना से इतना हो गया तब भी उसमें से करंट पास होगी, तब भी उसमें से करंट पास होगी। मतलब दो सुपर कंडक्टर्स के बीच में अगर हवा भी है ना तब भी करंट पास होगी, तब भी ये बल्ब ग्लो नहीं करेगा। और इसी को इफेक्ट को उन्होंने अपने नाम दे दिया। अब सब उन्होंने क्या काम करा, अब उन्होंने वीआई कैरेक्टरिस्टिक्स प्लॉट करी। क्या करी भाई मैंने, वीआई कैरेक्टरिस्टिक्स, जरा इसको हटा देते हैं। हाँ, तो उन्होंने क्या प्लॉट करा, उन्होंने प्लॉट करा VI characteristics, VI characteristics of SIS junction, बोले तो josephson junction.
ठीक है। So VI characteristics of SIS junction. तो जरा देखें वीआई कैरेक्टरिस्टिक्स क्या हुई। यहां पर हो गई हमारी वाई एक्सिस, है ना, यहां पर हो गई हमारी एक्स एक्सिस, ये एक्स एक्सिस हो गया, ये हो गया हमारा वाई एक्सिस। एक्स एक्सिस पे उन्होंने क्या लिया, एक्स एक्सिस पे उन्होंने लिया वोल्टेज। क्या लिया भाई मेरे, वोल्टेज वी। वोल्टेज जो हम अप्लाई कर रहे हैं हमारे कंट्रोल में होगा, हम जीरो भी कर सकते हैं, हम वन भी कर सकते हैं, हम पोलैरिटी भी चेंज कर सकते हैं, कुछ भी कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर वाई एक्सिस में हम क्या लेंगे, आई। आई बोले तो, आई बोले तो हम लेंगे करंट। क्या लेंगे भाई मेरे, करंट। तो जरा वीआई कैरेक्टरिस्टिक ध्यान से देखना और इसी से ही बहुत तगड़ा फील आपको मिलेगा। तो फील था ये कि जब पोटेंशियल बिल्कुल जीरो था तो भाई साहब उस SIS junction में, SIS junction में फिर रिपीट करूंगा, SIS junction आपका कुछ ये है कि यहाँ पर S1 होगा, बीच में क्या होगा, इंसुलेटर होगा, और फिर उसके बाद हमारा एक और superconductor होगा S2 आई। याद रखना पूरे एक superconductor नहीं है, दो superconductor जिसके बीच में इंसुलेटर आ रहा है। सो, अगर हम इसमें कोई पोटेंशियल अप्लाई नहीं करते, मतलब कि पोटेंशियल क्या है भाई मेरे, जीरो, तब भी उसमें से करंट पास होगी। और रे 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 रे, ये क्या चीज है भाई, ये उन्होंने देखा, ग्राफ देखा भाई साहब, अपने को भी पल्ले नहीं पड़ रहा। मतलब अगर कोई पोटेंशियल अप्लाई नहीं कर रखा है इसके चारों तरफ, यहां पर हमने बैटरी ही नहीं लगा रखी भाई साहब, कर दी कैंसिल, बैटरी लगाई नहीं रखी, तब भी उसमें करंट एक मिल रहा है, एक करंट मिल रहा है, उसको हम कह रहे हैं आईसी करंट। क्या कह रहे हैं भाई मेरे, आईसी करंट कह रहे हैं उसको। ऐसे सेम नीचे यहां तक मिल रहा है, माइनस आईसी प्लस आईसी, भाई साहब मतलब कि अगर इस जंक्शन में पोटेंशियल अप्लाई नहीं कर रखा तब भी करंट पास हो रही होगी। एक अनप्रिडिक्टेबल चीज, ये पता ऐसा भी हो सकता है, मतलब बैटरी नहीं लगा रही करंट पास हो रही है। सोच सकते हो, सोच सकते हो तुमने एक घर पे भैया बल्ब खरीद के लाए, उस बल्ब में भैया आपने बैटरी लगाई नहीं फिर भी जल रहा है। तो अजूबा है भैया, अजूबा बिल्कुल कह सकते हैं। यहां तक क्लियर है? अच्छा अब आगे सुनो, अभी कहानी खत्म नहीं हुई है। अभी चलो ठीक है, ये वाली बात समझ में आती है कि अगर मान लो पोटेंशियल जीरो है तो जब भी करंट फ्लो कर रही है किससे, इस जंक्शन से। लेकिन अगर मैं करंट को बढ़ाऊं और यहाँ पर ये जो पोटेंशियल है, मतलब कि नॉट करंट सॉरी, जो पोटेंशियल है डीसी पोटेंशियल, डायरेक्ट पोटेंशियल, नॉर्मली बैटरी हमारी नॉर्मली सेल, अगर मैं उस सेल को भी बढ़ाऊं तो पोटेंशियल जो है, मतलब जो हमारी इलेक्ट्रिक करंट होती है वो भाई साहब एसी बन जाती है। कुछ इस तरीके से ग्राफ आया ऐसे करके, यहां पर भी कुछ ये ग्राफ आया भाई साहब, क्लियर, ये वाला ग्राफ आया, बड़ी भयंकर सा ग्राफ आपको दिख रहा होगा, बहुत ध्यान से समझना, आसान सी चीज है, ध्यान समझो। देखो यहाँ पर हमें एक बात समझ में आ रही है कि अगर उस SIS junction में मैं पोटेंशियल ना लगाऊं तो करंट यहाँ पर हमेशा जीरो नहीं होगी, करंट मैक्सिमम मतलब कुछ होगी, और उस कुछ करंट को हमने क्रिटिकल करंट कहा गया। क्या नाम दिया भाई मैंने? क्रिटिकल करंट, क्रिटिकल करंट। और ये जो क्रिटिकल करंट होगी ये हमारी डीसी करंट होगी। कौन सी करंट होगी? डीसी करंट होगी। अच्छा, लेकिन जब हम डीसी वोल्टेज को अप्लाई करते हैं, मतलब जब हम डीसी वोल्टेज को बढ़ाते हैं तो जो हमारी करंट है वो भाई साहब कुछ इस तरीके से वेरी करती है। और ये जो करंट है ये क्या है, एक एसी करंट का, एसी करंट को फील दे रहा है। ये किसका फील दे रहा है भाई मेरे? एसी करंट का, कि पोटेंशियल को चेंज कर रहा है, करंट जो है वो बिल्कुल डायरेक्टली प्रोपोर्शनल नहीं है, एक्सपोनेंशियली इंक्रीज कर रहा है, मतलब कि ये एसी करंट को शो कर रहा है। सेम फंडा यहाँ पर है, अगर मैं पोटेंशियल को नेगेटिव साइड में बढ़ाता हूं तो करंट किसकी तरफ आ रहा है? नीचे की तरफ। मतलब कि यहाँ पर ये वाला जो हिस्सा है, ये वाला हिस्सा, आ, कैसे लिखें, कैसे लिखें, ये, ये तो अजीब सा हो गया, रुको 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 रुको, ये वाला जो हिस्सा होगा, ये वाला क्या दिखा रहा है? ये दिखा रहा है कि मतलब जब when we apply DC, ध्यान से समझना इस चीज को, when we apply DC voltage across SIS junction, इसको हटा देते हैं, ठीक है। सो ये वाला ग्राफ क्या बता रहा है, उन्होंने जोसेफसन ने जब उनकी वीआई कैरेक्टरिस्टिक्स देखी, ये कुछ वीआई कैरेक्टरिस्टिक्स आई हमारी, ऐसे, फिर उसके बाद ऐसे, फिर उसके बाद ऐसे, तो इसी वीआई कैरेक्टरिस्टिक्स से उन्होंने दिमाग लगाना स्टार्ट करा। उन्होंने क्या कहा, ये वाला हिस्सा क्या बता रहा है कि when we apply DC voltage across SIS junction we get an AC, मतलब कि alternating current, an alternating current. बड़ी भयंकर सी बात कही है उन्होंने, मतलब कि हमने क्या काम करा, हम तो यार ये पढ़ते आ रहे हैं अब तक, ट्वेल्थ क्लास से यही पढ़ते आ रहे हैं, बचपन से हम यही पढ़ते आ रहे हैं कि एक बैटरी, एक सेल, एक डीसी सोर्स है और वो डीसी करंट देगा। उसी तरीके से एक एसी सोर्स एसी करंट देता है, हमारा जनरेटर एसी देता है, डीसी थोड़े ना दे देगा। लेकिन यहाँ तो अलग ही हो रहा है मेरे भाई, हमने डीसी बैटरी लगा रहे हैं, हम क्या लगा रहे हैं, डीसी बैटरी, और करंट कौन सी आ रही है, एसी। और दूसरी बात, हमने बैटरी लगाई नहीं रखी फिर भी करंट आ रही है। मतलब ये वाला हिस्सा, ये जो स्ट्रेट लाइन वाला हिस्सा आपको दिख रहा है, ये वाला हिस्सा क्या बता रहा होगा, ये पूरा हिस्सा, या जो ये वाला ये जो है ना स्ट्रेट लाइन, ये क्या बता रहा है, मतलब कि जो अप्लाइड वोल्टेज है, applied voltage across SIS junction is zero, applied voltage कितना है जीरो, बट बट समस्या है, but current flowing through SIS junction is not zero, वो जीरो नहीं है। और वो जो करंट है वो भी कैसी करंट है भाई मेरे, अगर मैं बात करूं जो यहाँ पर जो करंट फ्लो कर रही है, ये जो करंट मैंने आपको बताया ये भी कैसी करंट है, ये डीसी करंट है। लेकिन बड़ी समस्या है, बड़ी समस्या है भाई साहब। सेम फंडा ये वाला ग्राफ यहाँ दिखा रहा है। मतलब यहाँ पर हुआ ये कि अगर उन दो पीसेस को S1 and S2 उनके बीच में गैप है, अगर इसमें मैं कोई बैटरी अप्लाई ना करूं तो इसमें डीसी करंट फ्लो कर रही होगी, लेकिन अगर मैं इसके पोटेंशियल को बढ़ाता चला जाऊं, डीसी पोटेंशियल को बढ़ाता चला जाऊं, तब यहाँ पर जो करंट फ्लो होगी वो एसी करंट होगी। मतलब समझ में ये आया, एक बड़ी भयंकर सी चीज, एक अनप्रिडिक्टेबल चीज यहाँ पर देखने को मिल रही है। और यहाँ पर ही josephson effect को दो पार्ट में डिवाइड कर दिया, दो पार्ट में डिवाइड कर दिया गया। इस वाले भाई साहब को क्या कहा गया, इस वाले भाई साहब को कहा गया AC Josephson effect, AC Josephson effect. Clear, बहुत ध्यान से समझेंगे, सिंपल सी बात है। और इस वाले भाई साहब को क्या कहा दिया गया, इस वाले भाई साहब को कह दिया गया DC Josephson effect, DC Josephson. Clear, ठीक है भाई। सो अगर हम बात करें josephson effect की, तो josephson effect दो तरीके के होते हैं, बहुत ध्यान समझेंगे। josephson effect दो तरीके के होते हैं, एक होता है ac Josephson Effect, एक होता है DC Josephson effect. DC Josephson effect क्या होता है कि जब हम एक SIS junction में कोई बैटरी अप्लाई नहीं करते तब उसमें एक डीसी करंट पास होती है, इसलिए इसको dc Josephson Effect कहते हैं। ac Josephson Effect किसे कहते हैं, जब एक SIS junction में हम एक डीसी वोल्टेज अप्लाई करते हैं और एक एसी करंट मिलती है, तो इसलिए इसको हम क्या कहते हैं, एसी जोसेफसन। क्लियर है दोनों पॉइंट। अभी तक हमने कौन कौन से पॉइंट क्लियर कर दिए हैं। सबसे पहले हमने josephson effect पढ़ लिया क्या होता है, अब हमने ये पढ़ लिया कि उसके कितने टाइप होते हैं। अब हमें ये पढ़ना है कि josephson effect का रीजन क्या है, क्यों जब बैटरी में कोई करंट नहीं है, जब बैट मतलब सॉरी मतलब बैटरी अप्लाई नहीं कर रखी, एक कंडक्टर, एक हमारे वो जो जंक्शन है उसमें हमने कोई बैटरी अप्लाई नहीं कर रखी, फिर भी करंट क्यों दिख रही है, उसका रीजन अब हम पढ़ते हैं। फिर दो मिनट और बस फील आ जाएगा आपको। नोट करिए भाई, नोट कर लीजिए, वीडियो पॉज करके स्क्रीनशॉट ले लीजिए, जो आपको लेना कर लीजिए जल्दी से। ग्राफ बहुत इंपॉर्टेंट है इसका, हटाए, स्क्रीनशॉट ले लिया, चलिए हटा देते हैं, ठीक। तो अब हम बात करते हैं रीजन कि यार क्यों, क्यों एक बैटरी नहीं है, क्यों उन दो कंडक्टर्स है, मतलब ध्यान समझो दो सुपर कंडक्टर यहाँ पर है, हवा है बीच में, और भाई साहब फिर भी करंट पास हो रही है। करंट मतलब समझते हो ना, करंट का मतलब है rate of flow of electric charge. जब इलेक्ट्रिक चार्ज मूव करता है तब करंट बनाता है। अरे भैया बीच में तो रास्ता ही नहीं है, ब्रिज ही नहीं है बीच में, कहाँ से मूव कर गया, वो समझना पड़ेगा अपने को, उसका फील समझते हैं। आ जाओ, हटा इसको, देखें जरा ध्यान से। Reason of Josephson effect, clear. Reason समझते हैं भाई, रीजन क्या है, बड़ा सिंपल सा रीजन है, ध्यान समझो। यहाँ पर जो रीजन है वो रीजन है हमारा क्वांटम, Quantum Tunneling, क्लियर। कौन सा कॉन्सेप्ट है भाई मेरे, Quantum Tunneling. अब ये क्या चीज है, बहुत सिंपल सी बात है, बहुत आसान सी चीज है, ध्यान समझो। अगर हम बात करें अपने पुरानी फिजिक्स की, पुरानी फिजिक्स कौन सी है भाई हमारी, पुरानी फिजिक्स है क्लासिकल मैकेनिक्स। कौन सी है हमारी, क्लासिकल मैकेनिक्स। अब क्लासिकल मैकेनिक्स क्या कहती है, है ना, जरा बताएगा क्लासिकल मैकेनिक्स, जो न्यूटन की क्लासिकल मैकेनिक्स है क्या कहती है, सिंपल सी बात कहती है, जरा मैं देखे ध्यान से, ध्यान से देखना। यहाँ पर मान लीजिए एक पहाड़ है, यहाँ पर हमारे पास क्या है, एक पहाड़ है, ये रहा एक पहाड़, बहुत खूबसूरत सा एक पहाड़ है आपका, वादियां हैं बहुत अच्छी अच्छी। और यहाँ पर मान लीजिए हम हैं, ये रहे हम आर के, ये भाई साहब हम हैं। अब आपसे सिंपल सा क्वेश्चन मैं पूछ रहा हूँ, बहुत ही सिंपल सा, कि मुझे इस पहाड़ी के उस तरफ जाना है, है ना भाई साहब, बिल्कुल एक बीच में पहाड़ है, आजू बाजू कुछ नहीं है, मुझे वहां पर जाना है, तो मैं क्या काम करूंगा, मैं भाई साहब ऐसे इसके पहाड़ के ऊपर ऐसे करके चढ़ के और फिर उसके बाद ऐसे करके नीचे उतरूंगा और फाइनली मैं यहाँ पर पहुंच जाऊंगा। ये मैं हूँ, फाइनली भाई साहब मैं यहाँ पर पहुंच जाऊंगा। क्या ये वाली बात समझ में आती है, है ना। मुझे क्या काम करना है, कोई भी ऑब्स्टिकल अगर मेरे सामने है तो ऑब्वियसली बात है मुझे उस ऑब्स्टिकल के ऊपर चढ़ना पड़ेगा, फिर वहां पे उतरना पड़ेगा, या फिर उन्हें जंप लगानी पड़ेगी। तो एक पहाड़ वाला मैंने एग्जाम्पल ले लिया, ऐसी सिंपल सा, ठीक है। ये तो हो गई हमारी classical mechanics. Classical mechanics simply ये चीज कहती है कि हमारा वही वर्क हो गया, एनर्जी हो गया, पावर हो गया, फोर्स हो गया, जो अपना बेसिक सा क्लास इलेवेंथ का, या फिर हमने जो क्लासिकल मैकेनिक्स हमने बेसिक सी पढ़ी है, बीएससी में भी हम पढ़ते हैं, एमएससी में भी पढ़ते हैं, क्लियर। अच्छा, लेकिन क्वांटम फिजिक्स क्या कहती है, डी ब्रॉगली हाइपोथेसिस क्या कहती है, वो बड़ी भयंकर सी चीज कहती है। वो ये कहती है, क्वांटम मैकेनिक्स ये नहीं कहती, वो कुछ अलग कहती है। Quantum Tunneling बताऊंगा आपको क्या होता है। क्वांटम मैकेनिक्स, क्वांटम मैकेनिक्स ये कहती है कि भाई साहब अगर आपको पहाड़ के उस तरफ जाना है तो आप पहाड़ को पेनिट्रेट कर सकते हो। अरे अरे अरे, पहाड़ को पेनिट्रेट कर सकते हो। देख रहे हो जरा देख, ये पहाड़ है और मान लीजिए ये रहा मैं आर के, और मुझे भाई साहब यहां पर पहुंचना है, मुझे कहां पर पहुंचना है, यहां पर पहुंचना है। कैसे पहुंचे? तो ये क्वांटम थ्योरी क्या कहती है? क्वांटम थ्योरी ये कहती है कि अगर मान लीजिए ऑब्जेक्ट बहुत स्मॉल है या फिर अगर ऑब्जेक्ट को लाइट की स्पीड दे देते हैं, डी ब्रॉगली हाइपोथेसिस भी यही कहती है, तब वो होता क्या है कि पार्टिकल वेव नेचर ला सकता है। फॉर एग्जाम्पल अगर मान लीजिए मैं थोड़ा छोटा हो जाऊं, मैं क्या हो जाऊं, छोटा हो जाऊं, लाइट की स्पीड को अप्रोच कर दूं, तो मैं अपना पार्टिकल नेचर को छोड़ दूंगा और वेव नेचर ले आऊंगा। और वेव की एक खासियत है कि वेव एक वो डिस्टर्बेंस है जो एनर्जी को ट्रांसफर करता है, मास को नहीं। मतलब सिंपल सी बात यहाँ पर ये होगी कि जो वेव है वो किसी भी चीज को पेनिट्रेट कर सकती है, किसी भी चीज को क्या कर सकती है, पेनिट्रेट कर सकती है। अगर मैं दीवार से चिल्लाऊं तो दीवार के उस तरफ आवाज पहुंच जाती है, क्यों? क्योंकि जो साउंड वेव वो पेनिट्रेट कर सकती है। तो सेम फंडा यहाँ पर ये है कि अगर मैं बहुत छोटा हो जाऊं और लाइट की स्पीड से भागने लगूं तो मैं इसको क्या कर सकता हूं, पेनिट्रेट कर सकता हूं, इस पूरे पूरे पहाड़ को पेनिट्रेट कर सकता हूं और पेनिट्रेट करके उसके दूसरी साइड जा सकता हूं। ये क्वांटम मैकेनिक्स कहते हैं और इसी फिनोमेना को Quantum Tunneling कहते हैं। टनल मतलब, टनल मतलब नीचे से निकल जाना, टनल मतलब। सो Quantum Tunneling सिंपल सी बात यह है कि अगर मान लीजिए आप पार्टिकल हो, आपका मास बहुत कम कर दिया जाए और आ, आपकी आपको लाइट की स्पीड से भगाया जाए, तब आप अपने पार्टिकल नेचर को छोड़ देते हो, वेव नेचर ले लेते हो। और वेव जो चीज है वो किसी भी सब्सटेंस से पेनिट्रेट कर सकती है, आप टनल कर सकते हो, इसी को हम टनलिंग इफेक्ट कहते हैं। ठीक है, अब ये आपके साथ तो होगा नहीं, ये मेरे साथ तो होगा नहीं, रियल में देखो ये मेरे साथ नहीं हो सकता, ये मैं हो सकता है, ये नहीं हो सकता, लेकिन क्वांटम मैकेनिक्स बहुत छोटे छोटे पार्टिकल में लग सकती है। जैसे अब मैं सेमीकंडक्टर superconductor वाले में आता हूँ, जरा देखना ध्यान से। अगर मैं superconductor वाले को रिपीट करूं, क्या था जरा बता सकते हो आप? यहाँ पर एक superconductor था ऐसे करके, उसके बाद बीच में भाई साहब हवा थी, फिर उसके बाद हमारा एक superconductor था कुछ इस तरीके से, ऐसे करके, क्लियर। इनके बीच में हमारा एक गैप आपको दिख ही रहा होगा, ये हो गया हमारा एक इंसुलेटिंग गैप, ये वाला, ठीक। तो मुझे एक बात बताओ, क्या यहाँ पर कूपर पेयर्स होंगे? कूपर पेयर मैंने बीसीएस थ्योरी में पढ़ा है, इससे पहले वाली वीडियो है, आप यूट्यूब में सर्च कर लेना BCS theory of superconductor by RK physics point, या सिंपली आपको वो मिल जाएगी, तो उसको एक बार देख लेना अगर कूपर पेयर नहीं पता तो, क्योंकि कूपर पेयर ही रिस्पॉन्सिबल होते हैं इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी में superconductors में। सिंपली छोड़ो, चलो इधर नहीं पढ़ा तो इधर देखो, क्या इस superconductor के अंदर इलेक्ट्रॉन होगा? होगा। अरे भैया superconductor है, कंडक्टर के अंदर होता है, ये तो सुपर है, तो कंडक्टर होगा, ठीक। अब मुझे एक बात बताओ, ये लाइट की स्पीड से भाग रहे होंगे, दूसरी बात इनका मास भी बहुत छोटा है, तो मेरे हिसाब से क्या Quantum Tunneling नहीं हो सकती? मुझे एक बात बताएं, जब ये भागेगा तो भाई साहब ये क्या बनाएगा? एक वेव बनाएगा, और वेव जो है वो यहाँ से इस superconductor से निकल के, इंसुलेटर से निकल के यहाँ पर जा सकती है और वापस से क्या बना सकती है? इलेक्ट्रॉन। ये कहानी हो रही है, मतलब इलेक्ट्रॉन देखो चार्ज फ्लो करता है, चार्ज फ्लो करता है तभी करंट बनती है, तो चार्ज फ्लो कर रहा है but in the form of wave, in the form of tunnel, tunnelling phenomena यहाँ पर हो रहा है। सेम वरना यहाँ पर भी हो रहा होगा कि इलेक्ट्रॉन यहाँ से यहाँ भी आ रहा होगा, यहाँ पे यहाँ से ऐसे करके, तो यहाँ से इलेक्ट्रॉन ऐसे करके जा रहा होगा और फिर ऐसे करके ऐसे भी बना रहा होगा, क्लियर। तो इसको हम क्या कहते हैं, जो यहाँ पर करंट बनती है इसको हम कहते हैं टनलिंग करंट। क्या कहते हैं भाई मेरे? टनलिंग करंट, जो एक वेव नेचर, इलेक्ट्रॉन के वेव नेचर को रिप्रेजेंट करती है। तो सिंपल सा बात है, Josephson Effect क्यों हो रहा है? क्योंकि भैया Quantum Tunneling हो रही है, उन दो में इतना गैप नहीं है, थोड़ा सा ही गैप है और वहां से Quantum Tunneling हो सकती है। ये Quantum Tunneling की फिनोमेना आप बहुत सारे जगहों में पढ़ोगे, जैसे आप एक माइक्रोस्कोप पढ़ोगे, scanning tunnelling microscope, scanning S T M, scanning tunnelling electron microscope, S T E M भी कहते हैं, तो वहां पर भी Quantum Tunneling हो रही है। उसके ऊपर में मैं एक वीडियो बना चुका हूँ, आप देख लीजिएगा उसको भी, तो आपको और समझ में आ जाएगा। तो भाई साहब क्वांटम, अब यहाँ पर एक चीज और याद करो, मैं जब गैप को बहुत ज्यादा कर रहा था एक सेंटीमीटर, तब Quantum Tunneling नहीं होगी। अब ये थोड़ी ना कि यहाँ पर एक एस वन है, यहाँ पर एस टू है और इलेक्ट्रॉन वेव करके वहां तक चला जाएगा, नहीं, गैप थोड़ा छोटा होना चाहिए तब टनलिंग हो सकती है। क्या बात समझ में आई? क्लियर है इस चीज को समझ में आ गया? तो अगर अब मुझे यहाँ तक कोई डाउट है तो Josephson Effect, उसके टाइप और उसका रीजन। अब यहाँ पर मुझे एक बात बताओ कि यहाँ पर जो इलेक्ट्रॉन है वो एक वेव है, अब वेव है तो उसका फेज भी होगा, सब चीजें होंगी। तो यहाँ पर ये जो करंट बन रही होंगी, यहाँ पर जो करंट बन रही होगी, क्योंकि करंट जो है वो अपोजिट बन रही होगी ना इसके इलेक्ट्रॉन के मोशन के, तो यहाँ पर जो करंट बन रही होगी वो करंट किसके इक्वल होगी? वो होगी हमारे आई नॉट साइन डेल के। किसके भाई मेरे? साइन डेल के। ये हमारे dc Josephson की है, इसके भाई मेरे DC Josephson. I equal to I naught sine del, और यहाँ पे ये डेल क्या है? Phase difference, phase difference. कायदे में अगर हम बात करें dc Josephson Effect में सिर्फ एक ही करंट फ्लो करेगी डीसी वाली, मतलब कि ये I equal to I naught sine del, जो आसान भाषा में आईसी के इक्वल हो जाएगा क्रिटिकल करंट के, क्लियर। अच्छा, लेकिन अगर मैं बात करूं ac Josephson Effect में, तो वहां पर एक एसी करंट फ्लो कर रही है, एसी एक पल्सेटिंग वोल्टेज होता, करंट होती है, मतलब कि साइनसोइडल वाली, मतलब वेव की इक्वेशन यूज होगी। तो वेव की इक्वेशन यहाँ पर क्या आती है? वेव की इक्वेशन आती है, मैं डायरेक्ट यहाँ पर लिख रहा हूँ, जरा ध्यान से देखिएगा, I equal to I naught sine two E V T upon में एच बार माइनस का डेल।
है ना। ये वेव की इक्वेशन है भाई, वेव के इक्वेशन नहीं होते y equal to A, wave की इक्वेशन इलेवेंथ क्लास में आप पढ़ते हो, y equal to A sine omega t minus k x, है ना, ऐसे करके पढ़ते हैं, y equal to A sine omega t minus phi flux, oh sorry flux कह रहा हूँ, फेज। तो ये हमारी क्या है, वेव इक्वेशन, तो वही हमने यहाँ पर करा है। करंट, मैक्सिमम करंट हो गया आई नॉट, और उसके बाद यहाँ पर ये। तो अगर आप ध्यान से देखें यहाँ पर ये वाली जो चीज आ रही है टू ई वी अपॉन में एच बार, तो इसको हम क्या कहते हैं, omega, two E V upon में एच बार, इसको हम कहते हैं एंगुलर फ्रिक्वेंसी। क्या कहते हैं भाई मेरे, एंगुलर फ्रिक्वेंसी। और अगर हमें एंगुलर फ्रिक्वेंसी पता है तो आप नॉर्मल फ्रिक्वेंसी भी निकाल सकते हो, क्योंकि ओमेगा किसके इक्वल होता है, ओमेगा इक्वल होता है टू पाई बाय टी के, टू पाई बाय टी के, तो टू पाई वी अपॉन में एच बार, टू से ये टू कैंसिल हो गया, वन अपॉन टी को मैं क्या लिख सकता हूँ, फ्रिक्वेंसी एफ। तो जरा बताना फ्रिक्वेंसी किसके इक्वल आई, फ्रिक्वेंसी इक्वल आई मेरी ई वी अपॉन में पाई एच बार, यही तो आएगा, वन अपॉन टी एफ हो गया और ये पाई नीचे चला गया। सो एफ जो आया ये फ्रिक्वेंसी है, और ये फ्रिक्वेंसी है किसकी, जरा बता सकते हो फ्रिक्वेंसी है किसकी, फ्रिक्वेंसी ऑफ एसी, मतलब वो जो करंट पास हो रही है। और ये वी क्या है, ये है वेलोसिटी ऑफ इलेक्ट्रॉन। क्लियर, समझ में आया? कोई डाउट हो तो बताएं, ठीक। तो ये नोट कर लीजिए जल्दी से, मतलब कि स्क्रीनशॉट लीजिए इसका। चलिए हटाएं, one two three, that's it, बहुत बढ़िया। सो ये हमने आज आपके साथ शेयर करा Josephson effect. Josephson effect क्या है, इसके टाइप्स क्या होते हैं, इसका कॉन्सेप्ट क्या होता है, क्यों ये होता है, सारी बातें हमने आपको बताई। हाँ, इनकी डेरिवेशन मैंने नहीं करवाई, इनकी डेरिवेशन होती है वो मैंने इस वीडियो में नहीं कराई क्योंकि काफ़ी लेंदी ये वीडियो हो जाएगी। देखते हैं नेक्स्ट वीडियो में करवाएंगे, ठीक है। सो इस वीडियो में इतना ही, थैंक यू सो मच।